अच्छा, अब हम सीखेंगे कि कमेंट को एडिट कैसे करते हैं और कमेंट को एडिट करने की ज़रूरत क्यों पेश आती है। आप लोगों ने सुना होगा अभी तक कि कमेंट्स हमारे लिए, और हमने आपको सिखाने की भी कोशिश की कि कमेंट्स क्यों ज़रूरी है, because man is a social animal. लोग एक दूसरे से बात करना चाहते हैं, एक दूसरे से सुनना चाहते हैं, they want to discuss things with each other, इसीलिए हमें कमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो WordPress में कमेंट्स एडिट करने का तरीका, इससे पहले मैं आपको बताऊं, थोड़ी सी लर्निंग्स को रिवाइज करते हैं। एक अच्छा कमेंट क्या होता है, डू यू रिमेंबर? मैंने आपको कुछ टिप्स बताई थी अच्छे कमेंट्स देने की। What is a good comment, how to handle comments, comments को हैंडल कैसे करते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। किस तरह के कमेंट्स को किस तरह से आपने आगे से जवाब देना है, रिएक्ट करना है, ये आपने जानना है, ये आपको पता होना चाहिए। How to use the right language for comments, ये भी हमने आपको बताया कि सही लैंग्वेज क्या है कमेंट्स के लिए जो आपको यूज़ करनी चाहिए। You must know all of this. And after this recap, did you know कि आप कमेंट्स को एडिट कर सकते हैं? So lot of people get very surprise जब उनको बताया जाता है कि आप कमेंट्स को एक्चुअली एडिट भी कर सकते हैं WordPress पे। लेकिन कमेंट्स को एडिट करने की ज़रूरत क्यों पेश आती है? Usually you would want to edit comments अगर किसी ने उसमें कोई स्पैम का लिंक डाल दिया और आप लिंक रिमूव करना चाह रहे हो, अगर किसी ने कोई टाइपो डाल दिया हो, साथ ही साथ आप अपने कमेंट को अगर एडिट करना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। सो द अपॉर्चुनिटी इज़ कि ना सिर्फ वो कमेंट्स जो कि किसी और ने पोस्ट किए हैं, बल्कि अगर आपके कोई अपने कमेंट्स हैं उनको आप एडिट करना चाह रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। WordPress gives you this functionality. There are two simple ways to edit a comment. एक कि आप क्विक एडिट का बटन दबाएं और उस क्विक एडिट के बटन के साथ you can actually simply edit your comment. उसमें उसकी जो डिटेल्स हैं वो भी आप एडिट कर सकते हैं उसमें। सो uh, जहाँ जैसा आप यहाँ पे देख रहे होंगे, the quick edit feature के allows you to edit the comment, but ये पूरा पैनल है जिधर से आप कमेंट एक एडिट कर सकते हैं। क्विक एडिट के अलावा एक सिंपल एडिट का बटन है। दैट एडिट का button allows you to go into a post like situation जिसमें आप उस कमेंट को बड़े सिंपली जो है वो एडिट कर सकते हैं। सो, ये एक फीचर है जो आपके पास अवेलेबल है with WordPress which allows you to edit comments. और जैसा कि मैंने आपको बताया, it's very important to know कि कमेंट्स को एडिट क्यों करना है। कमेंट्स को आप एडिट करेंगे सिर्फ तब जब आपको नीड महसूस हो। किसी और का कमेंट हो वो भी आप एडिट कर सकते हैं, अगर आपका अपना कमेंट हो तो वो भी आप एडिट कर सकते हैं। Again giving you a summary. दो तरीके से आप कमेंट ऐड कर सकते हैं, क्विक एडिट का बटन दबा के, साथ ही साथ एडिट का सिंपल बटन दबा के भी आप कमेंट को एडिट कर सकते हैं। और उसमें आपके पास डिफरेंट बटन्स अवेलेबल हैं। एडिट में जब आप जाते हैं उसकी स्क्रीन में तो यू हैव दिस ऑप्शन जिसमें आप चीज़ों को बोल्ड कर सकते हैं। यू हैव द ऑप्शन कि आप चीज़ों को इटैलिक्स में कर सकते हैं। अगर आप कोई कोट करना चाह रहे हैं तो आप उस तरह कर सकते हैं, आप अनलिंक लिंक कर सकते हैं। इसी तरह आपके पास कुछ और टैग्स भी अवेलेबल हैं। These tags are very crucial and they can make comments more interactive. So इन टैग्स का प्लीज़ जहन में ज़रूर ख्याल में रखिएगा, इनको यूज़ कीजिएगा जब भी आप एक कमेंट को एडिट कर रहे हैं। सो क्वेश्चन ये आता है, is it okay to edit others comments? क्या किसी और के कमेंट को एडिट करना ठीक है? सो, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किसी और के कमेंट को एडिट करना चाह रहे हैं कि नहीं, आपको किसी और का कमेंट एडिट करने की नीड क्यों महसूस हो रही है। और अगर किसी और ने कोई एक लिंक आपके पोस्ट में डाला हुआ है जो कि नहीं सही, आप उसको एडिट करने के लिए you can use the edit comment feature. So it's totally dependent on you whether you want to edit a comment, why you want to edit a comment and क्यों कमेंट एडिट करने की ज़रूरत एक्चुअली पेश होती है। Another question is can I set an edit timer? Uh, ये क्या है? ये एक अपॉर्चुनिटी है कि अगर आप एक कमेंट पोस्ट करवाएं किसी भी यूज़र से अपनी वेबसाइट पे और आप वहाँ पे एक फीचर डालना चाह रहे हैं कि कमेंट को वो एडिट करना चाहे यूज़र, तो सर्टन टाइमर चले जिसके अंदर वो कमेंट को एडिट कर सके। तो सिंपल कमेंट एडिटिंग के नाम से एक प्लगइन है जो आपको ये फीचर देता है कि you are able to edit comments using this simple feature. और एक क्वेश्चन आपके जहन में आ सकता है, वो ये है, can I let user subscribe to comments? To subscribe to comments का क्या मतलब है? सब्सक्राइब टू कमेंट का मतलब है कि अगर आप एक ऐसी फीचर देना चाह रहे हैं लोगों को जिससे वो सिंपली आके आपके कमेंट्स को uh, पढ़ सकें, बट साथ साथ they get an email notification as soon as an update has been posted, तो वो भी आप कर सकते हैं using the edit comment feature. So सबसे पहले तो हम ये करते हैं, हम एक वेबसाइट पे जाते हैं जिसका नाम है मैंगोबाज डॉट कॉम और वहाँ पे हम जाके देखते हैं कि कमेंट्स की फीचर कैसी लगती है। So we'll type mangobaaz dot com and we will open it on our browsers. हम टॉप पोस्ट को क्लिक करेंगे और हम उसके कमेंट सेक्शन में जाके we will try to see कि how we can actually post a comment.
सो यहाँ पे आप जैसे देख रहे हैं कि इन्होंने WordPress की कमेंटिंग फीचर ऑन की हुई है। हमें कैसे पता लगता है कि WordPress की कमेंटिंग फीचर ऑन है? बिकॉज वहाँ पे लिखा हुआ है फेसबुक की कमेंटिंग फीचर। फेसबुक की कमेंटिंग फीचर इसलिए ऑन है क्योंकि वहाँ पे लिखा हुआ है फेसबुक कमेंट्स प्लगइन। सो यहाँ पे लोग एक कमेंट पोस्ट कर सकते हैं यूजिंग देयर फेसबुक प्रोफाइल। यहाँ पे इसलिए आपको मेरी शक्ल नज़र नहीं आ रही because I am not logged in through Facebook on this computer here, जिस पे हम अपना ये ट्रेनिंग का पूरा एक मॉड्यूल डेवलप कर रहे हैं। सो uh, अगर मैं यहाँ पे कोई कमेंट लिखने की कोशिश भी करूँ तो it will open up a popup. Let's see what it does. देखते हैं अगर कमेंट पोस्ट, हाँ देखा इसने एक पॉपअप ओपन कर दिया जिसमें ये मुझे कह रहा है कि आप अपनी फेसबुक की प्रोफाइल से लॉगिन करें। सो फेसबुक कमेंट्स सिर्फ तभी लोग पोस्ट कर सकते हैं अगर उनकी फेसबुक की प्रोफाइल लॉगिन हो। आ, लेकिन हम चूँकि ऐड करना चाह रहे हैं एक एडिटिंग फीचर, तो हम जाके अपने कमेंट सेक्शन में जाते हैं, हमारी साइट ऑलरेडी लॉगिन है, और हम वहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाके वी विल सी कि if we can edit comments और not. So this is that section where you can actually edit comments. So जिस तरह मैंने आपको बताया, आपके पास दो सिंपल तरीके हैं कमेंट्स को एडिट करने के, एक है क्विक एडिट और एक है सिंपल एडिट वाला फीचर। सो, जो आप यहाँ पे नीचे देख रहे हैं, this is a comment that WordPress publishes जब भी WordPress की साइट पहली दफ़ा से इंस्टॉल होती है। uh, इसका नाम भी है WordPress, यहाँ पे कमेंट का आप नाम भी देख सकते हैं WordPress कमेंटर, और जनरल एक कमेंट लिखा हुआ है, hi this is a comment to get started with moderating editing. So if I want to quick edit it, I can just click on quick edit, और आप देख रहे हैं कि मेरे पास यहाँ पे एक फीचर आई है to edit the WordPress comment. आप यहाँ पे ये भी देख रहे हैं कि आपको ए टैग एक नज़र आ रहा है। इफ़ यू रिमेंबर कि ये ए टैग क्या करता है, this a tag basically allows you to post a link. So अगर मुझे लगता है कि ये कोई स्पैम है और मैं यहाँ से निकालना चाह रहा हूँ ये link, so I can just click on, first I will cancel it, तो आई कैन शो यू कि ये लिंक काम कर रहा है क्योंकि इस पर हैंड का निशान आ रहा है। Now I can quick edit this and I can simply remove this link and I can click on update comment. जैसे ही मैंने ये एडिट किया तो देखें यहाँ पे लिंक गायब हो गया। So this is an opportunity for you to edit comments using the quick edit feature. Now we will edit the comment by clicking on edit. So edit पे मैं जाऊंगा और यहाँ पे if I want to further edit a comment तो मैं चीज़ों को यहाँ से एडिट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मैंने इसको कोट बनाना है तो I make this a quote. अगर मैंने कमेंट को बोल्ड करना है, अगर मैंने दिस को इटैलिक करना है, अगर मैंने ये लिंक निकालना है, और अगर मैंने इस WordPress कमेंटर का नाम चेंज करना है, I want to make it Pakistan commenter, और यहाँ से वो मुझे दिखा रहा है कि in response to what, and I will just click update, और आप देख रहे हैं कि ये कमेंट एडिट हो गया है। So this is what the edit comment feature allows us to do. Uh, it allows us to edit the comments, it allows us to change things, uh, from the WordPress, uh, comment section. एक और चीज़, दो प्लगइन्स का मैंने आपको बताया था, उनमें से एक प्लगइन है सिंपल कमेंट एडिटिंग। सो इस प्लगइन को मैं आपके सामने जल्दी से एक्टिवेट करूँगा। सो ये प्लगइन अभी इंस्टॉल हो रहा है and I will go and try to activate this plugin. और जैसे ही प्लगइन, uh, इंस्टॉल हो जाएगा तो I click on activate, and activate करते ही मैं अपनी मेन साइट पे जाऊंगा, मैं किसी एक पोस्ट पे जाऊंगा, I will try to reply to a comment, and when I click on post तो ये पोस्ट हो गया, but now it's giving me a timer which shows कि मैं कमेंट को एडिट भी कर सकता हूँ। So this feature is only available through a plugin. So मैं इसको क्लिक करके I can edit my comment और I can even delete it. So इस, uh, uh, लेसन में हमने ये सीखा कि आप कमेंट्स को एडिट कैसे कर सकते हैं। In further lessons we'll be teaching more on how to delete comments and how to manage comments further.